Welcome students, political geography की हमारी क्लासेस की जो सीरीज़ हैं, उस सीरीज़ में आज हम मैकिंडर के विचारों को पढ़ेंगे। विश्व के सामरिक महत्व के क्षेत्रों और शक्तिशाली क्षेत्रों के संबंध में सर्वाधिक महत्वपूर्ण विचार ब्रिटिश भूगोलवेत्ता एच जे मैकिंडर के हैं। उन्होंने भू राजनीति से संबंधी अपने जो विचार दिए, उन्हें Heartland Theory के नाम से जाना जाता है। सर्वप्रथम मैकिंडर ने अपने विचार 25 जनवरी 1904 को रॉयल ज्योग्राफिकल सोसाइटी के सम्मुख एक शोध पत्र में व्यक्त किए। इसका शीर्षक था the geographical pivot of history, जिसका बाद में प्रकाशन भी हुआ। इस प्रपत्र में मैकिंडर ने इतिहास के केंद्र को भौगोलिक क्षेत्रीय विशेषताओं के संदर्भ में व्यक्त किया। उनके द्वारा वर्णित धुरी क्षेत्र हम इस मानचित्र में देख सकते हैं। मैकिंडर द्वारा जो प्रपत्र प्रस्तुत किया गया उसका सारांश यह था कि इस यूरोपीय सभ्यता का उदय एशियाई आक्रमणों द्वारा हुआ है। एशिया के स्टेपी प्रदेश से यूराल तथा कैस्पियन के मध्य मार्ग से पाँचवीं शताब्दी से सोलहवीं शताब्दी तक अनेक जाति के लोग जैसे हूण, बुल्गारियंस, कजाक, पाटनिक्स, मंगोल, कालमुख आदि आए तथा वर्तमान इतिहास का अधिकांश प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से इन्हीं आक्रमणों का इतिहास है। इसका प्रभाव केवल यूरोप पर ही नहीं अपितु पूरी दुन, पुरानी दुनिया के समीपवर्ती देशों जैसे भारत, चीन, ईरान, इराक आदि पर भी पड़ा। जिन क्षेत्रों से ये आक्रमणकारी आए वह क्षेत्र मध्य एशिया का स्टेपी क्षेत्र है, जहाँ घास के मैदान हैं तथा घोड़े और ऊंट ही परिवहन के साधन थे। उनका विचार था कि इन्हीं लोगों ने मध्य पूर्व, दक्षिणी तथा पूर्वी एशिया में ही नहीं अपितु यूरोप के क्षेत्रों के इतिहास को भी प्रभावित किया। मैकिंडर ने जिस आधार या केंद्रीय क्षेत्र का वर्णन किया है उसकी प्रमुख विशेषता नदी क्रम की विशिष्टता है। इस विस्तृत क्षेत्र की नदियां आंतरिक नदी परिवहन की दृष्टि से व्यर्थ हैं तथा उनका बाहरी विश्व से कोई संबंध नहीं। वोल्गा, आक्सू, जैकरेट्स आदि नदियां खारे पानी की झीलों में गिरती हैं तथा ओबे, येनिसी, लीना आदि नदियां वर्ष भर जमे हुए आर्कटिक महासागर में गिरती हैं। अतः पूरे एशिया का यह केंद्र ऐसा स्थल है जिसकी सामुद्रिक मार्गों से कोई संबंध नहीं है। जिसके संबंध में मैकिंडर ने लिखा है कि इतिहास की भौगोलिक धुरी वह यूरेशिया का विस्तृत क्षेत्र है जहां नदियां या तो आंतरिक सागरों में जमे हुए आर्कटिक सागर में जाकर गिरती हैं, अतः यहाँ जहाज और सामुद्रिक शक्तियां प्रवेश नहीं कर सकती।
मैकिंडर ने अपने मानचित्र में आधार या धुरी क्षेत्र के पश्चिम, पूर्व या दक्षिण में स्थित क्षेत्र को आंतरिक या सीमावर्ती अर्धचंद्राकार वृत्त का नाम दिया, जिसका विस्तार यूरेशिया के स्कैंडिनेविया से मंचूरिया तक है। जिस ये मानचित्र में हम जो है इनर और मार्जिनल क्रिसेंट्स देख सकते हैं। इसके प्रमुख देश जर्मनी, ऑस्ट्रिया, भारत एवं चीन हैं तथा अन्य देशों में पश्चिमी एशिया तथा अन्य पूर्वी एशिया के देश आते हैं। यह क्षेत्र अर्ध महासागरीय तथा अर्ध महाद्वीपीय है। इस क्षेत्र की नदियाँ महासागरों में जाकर गिरती हैं तथा इसका प्रत्यक्ष संबंध भी महासागर से होने के कारण यह सामुद्रिक आक्रमणों से भेद्य है। इस क्षेत्र के चारों ओर अन्य अर्धवृत्त हैं जिसको उन्होंने बाहरी या द्वीपीय अर्धचंद्रवृत्त की संज्ञा दी है, जिसमें ब्रिटेन, संयुक्त राज्य, दक्षिणी अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा और जापान आदि हैं। ये सभी क्षेत्र समुद्र द्वारा पृथक हैं। स्वेज नहर के बनने के पश्चात यह क्षेत्र आंतरिक क्षेत्र से पूर्णतः पृथक हो गए। इन क्षेत्रों में सामुद्रिक एकता है, अर्थात ये महासागरों के माध्यम से एक दूसरे से संयुक्त है। मैकिंडर द्वारा प्रयुक्त प्रपत्र के 15 वर्ष पश्चात अर्थात 1919 में मैकिंडर ने एक पुस्तक डेमोक्रेटिक आइडियल्स एंड रियलिटी प्रकाशित हुई। इसमें एक और पूर्व प्रस्तुत विचारों को विशद रूप से प्रस्तुत किया गया था तथा दूसरी ओर कुछ नवीन विचार भी इसमें प्रस्तुत किए गए। इसी में उन्होंने सर्वप्रथम हार्टलैंड या हृदय क्षेत्र शब्द का प्रयोग किया। यह हृदय क्षेत्र पूर्ण वर्णित आधार क्षेत्र नहीं था, अपितु इसमें कुछ नवीन क्षेत्र जैसे मध्य तथा निचले डैन्यूब के क्षेत्र, एशिया माइनर, तिब्बत, मंगोलिया आदि भी सम्मिलित किए गए। यह हृदय क्षेत्र ऐसा स्थल वर्णित किया गया जहाँ जल शक्ति को का प्रवेश संभव नहीं है। और इसी में मैकिंडर ने अपना एक प्रसिद्ध विचार इस प्रकार प्रस्तुत किया, जो पूर्वी यूरोप पर शासन करता है वह हृदय क्षेत्र को नियंत्रित करता है, जो हृदय क्षेत्र पर शासन करता है वह विश्व द्वीप पर नियंत्रण रखता है, जो विश्व द्वीप पर शासन करता है वह विश्व पर नियंत्रण रखता है। मैकिंडर ने अपने विचारों में समय के साथ साथ परिवर्तन किए, जो केवल 1904 के पश्चात 1919 के विचारों तक ही सीमित नहीं, अपितु उन्नीस में विश्व के सामरिक महत्व पर उन्होंने एक पत्र the round world and the winning of the peace में भी प्रस्तुत किया। इस समय भी उनके विचार थे कि इस हार्टलैंड अभी पृथ्वी पर सर्वाधिक सुदृढ़ प्राकृतिक क्षेत्र है। इस समय उन्होंने पुनः हार्टलैंड की सीमाओं में परिवर्तन किया। इन्होंने येनिसी नदी के पूर्वी भाग, जो असमतल पठारी, पर्वतीय तथा कोणधारी वनों से का क्षेत्र था, पृथक कर दिया और इस क्षेत्र को उन्होंने लीना क्षेत्र नाम दिया। साथ ही उन्होंने हार्टलैंड के साथ मध्य क्षेत्र बेसिन शब्द का भी प्रयोग किया, जिसमें उत्तरी अटलांटिक, पूर्वी संयुक्त राज्य तथा पश्चिमी यूरोप सम्मिलित किया। इन क्षेत्रों अर्थात हार्टलैंड और मिडलैंड बेसिन के मध्य अनेक मरुस्थल जैसे सहारा, अरब, ईरान, इराक, तिब्बत, मंगोलिया आदि स्थित हैं। यह रिक्त पेटी लीला लीना लैंड से अलास्का, कनाडा और आर्कटिक क्षेत्र तथा संयुक्त राज्य के पश्चिमी मरुस्थल को सम्मिलित करते हैं। उन्होंने मानसून एशिया तथा दक्षिणी अटलांटिक बेसिन को भविष्य का क्षेत्र व्यक्त किया। मैकिंडर ने यह परिवर्तन परिवर्तित दशाओं के कारण प्रस्तुत किए। इस प्रकार मैकिंडर ने भू राजनीति पर अपने विचार Heartland Theory के माध्यम से प्रस्तुत किए। लेकिन मैकिंडर द्वारा प्रतिपादित हार्टलैंड परिकल्पना प्रारंभ से ही अत्यधिक विवाद का विषय बनी रही। अनेक विद्वानों ने इसको तार्किक आधार पर तो कुछ ने केवल राजनीतिक आधार पर इसकी आलोचना की। मैकिंडर द्वारा प्रतिपादित विचारों में जो प्रमुख आलोचना के बिंदु रहे वो इस प्रकार थे कि मैकिंडर ने केवल सामुद्रिक शक्ति को ही सर्वोपरि मानकर हार्टलैंड की अभेद्यता व्यक्त की, परंतु यह आवश्यक नहीं कि जो क्षेत्र सामुद्रिक आक्रमणों से बच सकता है या सुरक्षित है वही क्षेत्र भावी शक्ति का केंद्र हो। दूसरा, हार्टलैंड वायु आक्रमणों के सम्मुख सुरक्षित नहीं, अतः इस स्थिति में इस क्षेत्र को शक्तिशाली सुदृढ़ मान लेना युक्तिसंगत नहीं है। वर्तमान युग में दूर से मार करने वाले प्रक्षेपास्त्र का भी विकास हो गया है, जिसकी सहायता से किसी भी क्षेत्र पर निश्चित दूरी से मार की जा सकती है। इस स्थिति में इस क्षेत्र को सुरक्षित मान लेना विवादास्पद है। वर्तमान समय में हार्टलैंड अधिकांशतः सोवियत संघ है, जो साम्यवादी है तथा तकनीकी दृष्टि से भी विकसित है। दूसरी ओर संयुक्त राज्य को इससे खतरा होने के कारण उन्होंने सोवियत संघ के चारों ओर अपने केंद्र स्थापित किए, जिसका उपयोग समय आने पर किया जा सके। इस अवस्था में मैकिंडर द्वारा प्रतिपादित क्षेत्र सर्वशक्तिशाली नहीं रह जाता। साथ ही साथ मैकिंडर ने हार्टलैंड के चारों ओर के देशों का जो स्वरूप वर्णित किया वह परिवर्तित हो गया है वर्तमान परिस्थितियों में। मैकिंडर ने आर्कटिक महासागर को हिममंडित होने के कारण जल परिवहन की दृष्टि से अनुपयुक्त किया, किंतु वायु परिवहन के संदर्भ में आर्कटिक महासागर का नवीन स्वरूप उभर कर सामने आया है। तो इस प्रकार इन आलोचनाओं के साथ आ, हम आज की क्लास समाप्त करते हैं। Thanks.